हेलो बच्चों, आज हम लोग ट्रायंगल चैप्टर को टू भी कंटिन्यू किया जाए और एक्सरसाइज कवर करेंगे आज के वीडियो में 7.3 और इसमें मात्र पांच क्वेश्चन होंगे, तो क्वेश्चन नंबर वन टू फाइव ये पूरा का पूरा देख लिया जाएगा। किस बुक से? तो न्यू एनसीईआरटी के बुक से, चैप्टर नंबर सेवन और ट्रायंगल होगा। मजेदार क्वेश्चन होंगे सारे के सारे पांचों, मजा तो बहुत आएगा। चलिए क्वेश्चंस को देखते हैं बारी बारी से। क्वेश्चन नंबर वन बहुत ही ईजी, बट एक ही क्वेश्चन में चार क्वेश्चन है। Triangle ABC and triangle DBC are two isosceles triangle on the same base BC, मतलब बेस BC है उसके सेम साइड में दोनों ट्रायंगल्स हैं। फिर उसके बाद दिया vertices A and D are on the same side of BC, vertex A जो है वर्टेक्स B जो है वो दोनों भी सेम साइड BC की तरफ ही हैं। See figure 7.39। If AD is extended to intersect BC at P, मतलब A से D को एक्सटेंड, एक्सटेंड मतलब बढ़ाना, कहां तक बढ़ाए? P तक बढ़ाए, तो वो BC पे मिलता है कहां? P point पे। So that triangle ABD is congruent to triangle ACD। ABD खोजो, ABD मतलब ये छोटा वाला ट्रायंगल इधर से ऐसे वाला और इधर से ACD ये वाला ट्रायंगल, ये दोनों ही आपस में क्या है? कॉन्ग्रुएंट है। नेक्स्ट आपको देखना है ABP, ABP news नहीं ABP, तो ABP जो होगा मतलब इधर से ये ट्रायंगल और इधर से ये ट्रायंगल, ये दोनों भी कॉन्ग्रुएंट होंगे। फिर AP जो होगा, AP bisect angle A as well as angle D, A कोई बाइसेक्ट कर रहा है, D कोई बाइसेक्ट कर रहा है, और AP perpendicular bisector of BC, ये सब बाद में देखते हैं। पहले दो को जो पूछा है वो, जब भी कॉन्ग्रुएंट करते हैं तो कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहले गिवन लिखा जाता है, तो गिवन क्या लिखा जाता है? जो भी सो that या प्रूफ that हो उसके पहले तक का, मतलब यहां से यहां तक आप गिवन में लिख लोगे। जो प्रूफ करना है सो that के बाद रहे, प्रूफ that के बाद रहे, वो सब आरटीपी में आ जाएगा, मतलब ये चारों आपके आरटीपी में लिख दीजिएगा। इतना लिखने के बाद नेक्स्ट स्टेप लिखते हैं हम लोग प्रूफ, कंस्ट्रक्शन जरूरत के अनुसार, ऐसे नहीं लिखते हम लोग। तो यहाँ आएंगे हम लोग प्रूफ पे, किस किस को कॉन्ग्रुएंट करना है, तो एबीडी को और एसीडी को, तो एन लिखेंगे, ट्रायंगल के ऊपर एस लगाएंगे और ABD and ACD, ABD और एसीडी, इस दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करना है। कॉन्ग्रुएंट करने के लिए मात्र तीन चीज चाहिए। दो ट्रायंगल आपको जो दिख रहे हैं, इधर से आपको ये ट्रायंगल लेना है और इधर से आपको ये ट्रायंगल लेना है। अब इसमें ये दोनों ट्रायंगल में तीन कॉमन चीज देखिए जो इक्वल होंगे, तो आपको ए बी बराबर ए सी दिख जाएगा, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल दिया हुआ था ए बी सी, जिसके कारण ए बी जो होगा ए सी के बराबर हो जाएगा। और क्यों? तो आइसोसेलेस ट्रायंगल के कारण। क्यों? तो आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए, क्योंकि लिखा था ना ए बी सी और डी बी सी जो है वो टू आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो दोनों इक्वल हो जाएंगे। नेक्स्ट बी डी बराबर सी डी, ये भी आपका आइसोसेलेस के कारण, बी डी जो होगा वो सी डी के बराबर होगा, और ये भी क्यों? तो ये भी आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल के कारण। नेक्स्ट ए डी ए डी दोनों में आएगा, ये ए डी और ये ए डी दोनों में आ रहे हैं, तो ए डी बराबर ए डी और उसको बोलेंगे common, A D equal to A D और सिंस में क्या, तो कॉमन।
ठीक है, तीनों आप साइड ही लिखे हैं, तीनों का तीनों क्या लिखे हो, साइड ही लिखे हो, तो फ्रॉम साइड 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 दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट, कौन कौन, A B D is congruent to triangle triangle A C D. ये दोनों ही ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। कौन कौन, तो ए बी डी और ए सी डी। जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हो गया तो आपको मैंने पिछले एक्सरसाइज में सिखाया था कि जब भी कॉन्ग्रुएंट हो करस्पॉन्डिंग साइड और करस्पॉन्डिंग एंगल ऑलवेज इक्वल होता है। तो यहाँ से आपका करस्पॉन्डिंग साइड जो होगा वो तो पूरा का पूरा पहले से इक्वल है, तो एंगल्स इक्वल हो जाएंगे। कौन एंगल, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएगा। तो एक का नाम हो जाएगा angle B A D that equal to C A D, ठीक है। और सिंस में क्यों, तो सीपीसीटी के कारण, corresponding part of congruent triangle के कारण ये दोनों ही ट्रायंगल आपके आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गया, तो ये दोनों ही एंगल्स आपका इक्वल हो जाएगा। क्यों, तो सीपीसीटी के कारण। नेक्स्ट क्या काम करेंगे हम लोग, इस फिगर को मैं शिफ्ट कर देता हूं इधर और सेकेंड प्रूफ कर देते हैं हम आपके लिए। सेकेंड में क्या प्रूफ करना है कि A B P, A B P मतलब ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल इधर का और इधर से भी ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल, इस दोनों को कॉन्ग्रुएंट करना है। तो यहाँ भी हम लोग फिर से वही सेकंड के लिए लिखेंगे इन ट्रायंगल के ऊपर एस, कौन कौन ट्रायंगल लेना है, ए बी पी और ए सी पी, ए बी पी और ए सी पी। इसमें अगर देखोगे तो फिर से ए बी बराबर ए सी हो जाएगा, और क्यों, तो आइसोसेलेस ट्रायंगल के कारण। क्यों, तो आइसोसेलेस ट्रायंगल के कारण। नेक्स्ट एपी एपी दोनों में आ रहा है, तो AP AP common, AP equal to AP और सिंस में कॉमन, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो मिलेगा हमको, हम लोग जो प्रूव कर चुके हैं प्रूव्ड अबव में, ये एंगल बराबर ये एंगल, अभी प्रूव किया ना कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट था तो ये दोनों एंगल्स भी इक्वल होंगे। तो यहां से आपका एंगल आ जाएगा बी ए पी बाप इक्वल टू सी ए पी, ठीक है। और इसमें आप लिख सकते हो प्रूव्ड अबव, प्रूव्ड अबव, ठीक है, प्रूव्ड अबव ऊपर प्रूव कर चुके हैं। अब यहाँ प्रॉपर्टी लगाना है, किस प्रॉपर्टी से ये दोनों ही ट्रायंगल्स आपके कॉन्ग्रुएंट होंगे, तो कोई भी एक ट्रायंगल ले लोगे और उसमें देखोगे तो क्या क्या लिखे हो, ये साइड लिखे हो, बीच में एंगल लिखे हो, फिर ये वाला साइड लिखे हो, तो इसमें आ रहा है सास, मतलब साइड एंगल साइड प्रॉपर्टी से, फ्रॉम साइड एंगल साइड से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो यहाँ कॉन्ग्रुएंट कौन हो रहा है, A B P is congruent to triangle ACP। ABP जो है वो ACP के कॉन्ग्रुएंट हो गया। जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हो गया तो ये भी आपका डन हो गया, ये भी आपका डन हो गया। नेक्स्ट आपको करना है AP bisect angle A as well as angle D। तो ए वाला तो बाइसेक्टर यहाँ पे हमने लिख चुका है, यहाँ पे हम लिख चुके हैं ये बाइसेक्ट हो गया है एंगल ए, क्योंकि ए का बाइसेक्टर यही दोनों होता तो ये तो हो चुका है। एंगल बी को भी, सॉरी एंगल डी को भी बाइसेक्ट कर रहा है, AP bisect angle A as well as angle D, A और डी दोनों को बाइसेक्ट कर रहा है। तो डी के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इस दोनों ट्रायंगल को फिर से कॉन्ग्रुएंट करना पड़ेगा, फिर से मतलब नहीं, इस दोनों ट्रायंगल को भी कॉन्ग्रुएंट करना पड़ेगा। मतलब एक चीज करने के लिए देख लो कितने बार कॉन्ग्रुएंट हो रही हैं, ठीक है। अब इस दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करने के लिए ये तीसरे के लिए आएगा, in triangles BDP and CDP, ठीक है, BDP और CDP इस दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करना है। कॉन्ग्रुएंट करने के लिए हमेशा तीन चीज लिखते हैं। तो पहला चीज लिखेंगे BD बराबर CD, BD बराबर CD और सिंस में आइसोसेलेस ट्रायंगल, ठीक है, आइसोसेलेस ट्रायंगल के कारण। Next DP DP common, DP DP common, ठीक है, ये दोनों कॉमन हो जाएगा। इसमें कुछ कुछ सीपीसीटी लिखना था आपको, इसमें सीपीसीटी कैसे क्या क्या लिख सकते थे, तो एक लिख सकते थे BP is equal to PC CPCT, ठीक है, क्योंकि और तो नहीं, बस इतना ही काफी है। BP is equal to PC CPCT, और इसमें भी वही कर लोगे, BP is equal to PC और इसमें भी प्रूव्ड अबाउट, ठीक है, प्रूव्ड अबाउट हो गया। अब यहाँ पे भी तीनों साइड लिखे हैं, तो from side side side, from side side side, from side side side, दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट। कौन कौन कॉन्ग्रुएंट, तो BDP is congruent to triangle CDP, ठीक है, दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हुआ तो हमारा ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल इक्वल आ जाएगा, क्योंकि जब भी दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग साइड्स और करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो जाता है। तो यहाँ से आपका एंगल हो जाएगा BDP is equal to angle CDP, और क्यों, तो सीपीसीटी के कारण, क्यों, तो सीपीसीटी के कारण, corresponding part of congruent triangle के कारण। तो ये तो हो गया। अब तीसरा के लिए हमें क्या क्या लिखना था, तो पहला तो ये दोनों आ गया, यहां से ये आ चुका है, पी ए डी के जगह पी लिख सकते हो आप और सी ए पी लिख सकते हो, यहाँ पे प्रूफ कर चुके हैं। तो <clears throat> ये एंगल बराबर ये एंगल और ये एंगल बराबर ये एंगल ऐसा आ चुके हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं कि एपी जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है, AP bisect angle A as well as angle D, ठीक है। AP bisect angle A as well as angle D. बस ये तीसरा भी हो गया। अब चौथा के लिए AP is a perpendicular bisector of BC, तो यहाँ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर तो हो चुका है, ये साइड और ये साइड है तो बाइसेक्टर तो हो चुका है, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना, परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री प्रूव करना है, तो इसमें एक और सीपीसीटी लिखना होगा, इसमें आपको एक और सीपीसीटी लिखना होगा। और यहाँ पे आप सीपीसीटी में क्या लिख दोगे, इसी वाले ट्रायंगल में ऊपर का जो किए थे उसी में angle APB is equal to APC, और इसमें भी सीपीसीटी। सर क्यों लिख रहे हो ऐसा, क्योंकि बउआ हमारा इस टाइप से ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो चुका है इधर का और इधर का, ठीक है। यहाँ ए है, यहाँ पी है, यहाँ पी, यहाँ ए, इधर सी और इधर बी। जब ये दोनों ही ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो चुके हैं, जब ये दोनों ही ट्रायंगल मेरा कॉन्ग्रुएंट हो चुका है, तो ये एंगल और ये एंगल भी इक्वल होगा। ये दोनों साइड इक्वल था ही, ये दोनों साइड कॉन्ग्रुएंट के कारण इक्वल आया और ये दोनों साइड कॉमन था, ठीक है। जब भी ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे तो ये दोनों ही एंगल्स आपके क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। अब यहाँ जब इक्वल हो ही गया, अब क्या करना है मुझे, लीनियर पेयर लगाना है। सर क्यों, कहाँ है, कैसे, ओहो ये तो बताना ही पड़ेगा हमें, है कि नहीं है। ध्यान देखो कैसे। अब ये मान लो पूरा ट्रायंगल था ऐसे, इस ट्रायंगल को मैं मिटा दूं थोड़ा सा और पूरा ट्रायंगल बना के हम दिखाएं, और बीच में एक लाइन ऐसे था, तो ये एंगल प्लस ये एंगल, इस दोनों का सम कितने के बराबर होगा, 180 डिग्री के बराबर। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, APB प्लस APC, इसके बराबर 180 डिग्री के बराबर। और सिंस में क्यों, तो लीनियर पेयर, ठीक है, सिंस में क्यों, तो लीनियर पेयर के कारण। अब APB के जगह APB और APC के जगह भी APB, सर क्यों, क्योंकि दोनों आपस में इक्वल हैं। APB के जगह मैंने APB लिखा और APC के जगह भी APB लिखा, सर क्यों, क्योंकि दोनों आपस में इक्वल है। एक एंगल प्लस एक एंगल, एक एक दो होता है, तो two angle APB equal to 180। दो से डिवाइड करोगे, दो से डिवाइड करोगे तो 180 बाई टू, ये किसके बराबर आ जाएगा, 90 डिग्री के बराबर, ठीक है, 90 के बराबर। 90 को ही परपेंडिकुलर बोलते हैं। तो अब आप लिख सकते हो कि AP is the perpendicular bisector, यहाँ पे अब आप लिख सकते हो कि AP is the perpendicular, perpendicular bisector of angle, नहीं perpendicular bisector of BC, of BC, ठीक है, ऑफ बीसी, ठीक है। दिख नहीं रहा है, फिर छोटा करें, इतना छोटा करें, इतना सारा चीज़ दे दिया एक ही क्वेश्चन में, ठीक है, बस इतना ही लिख के छोड़ देना है और कुछ नहीं, हो गया कल्याण। और एक चीज़ और, मतलब यहाँ पे अगर ऐड करना चाहोगे तो ये वाला लाइन को फिर से लिख सकते हो कि बीपी जो है वो किसके बराबर है, पीसी के बराबर है। बीपी किसके बराबर है, पीसी के बराबर। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, बाइसेक्टर मतलब आधा आधा, और परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री, तो ये दोनों साइड इक्वल भी हो गया और यहाँ आपका 90 90 भी बन गया। बस इतना ही प्रूफ करना था, समझ में आ गया? धीरे धीरे देखो सब समझ में आ जाएगा कैसे कैसे कॉन्ग्रुएंट किया गया है, ठीक है। ये लंबा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर वन ही काफी लंबे थे। क्वेश्चन नंबर टू, फिगर नहीं दिया हुआ है, फिगर खुद से बनाना होगा। It is the altitude of isosceles triangle ABC, मतलब एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड मतलब हाइट, और हाइट हमेशा कैसा होता है, 90 डिग्री वाला। तो एडी जो है एल्टीट्यूड है आइसोसेलेस ट्रायंगल एबीसी का, in which A B equal to A C. A B किसके बराबर है, तो ए सी के बराबर है। सो that करना है कि A D bisect B C, A D bisect कर रहा है बी सी को, मतलब आधा आधा डिवाइड कर रहा है, और A D bisect angle A, angle A को ही बाइसेक्ट कर रहा है। तो सबसे पहले हम लोग ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बना लेंगे, ए बी सी, और यहाँ से कौन कर रहा था, तो ए डी। एल्टीट्यूड मतलब यहाँ 90 डिग्री है, इधर है तो उधर भी होगा ही होगा। फिर से गिवन आपको लिखना है तो यहाँ से यहाँ तक गिवन में लिख लीजिएगा। आरटीपी में क्या लिखोगे तो दोनों, ये दोनों। आरटीपी का full form required to proof, ठीक है। सीधे प्रूफ में आते हैं तो यहाँ प्रूफ में आप देखोगे क्या, दो ट्रायंगल आपको दिख रहे हैं, दोनों ट्रायंगल का नाम लिख लो, इन ट्रायंगल ए बी डी, और दूसरे ट्रायंगल का नाम लोगे तो ए सी डी, ठीक है। ए बी डी इधर वाले ट्रायंगल का नाम, ए सी डी उधर वाले ट्रायंगल का नाम। कॉन्ग्रुएंट करने के लिए मात्र तीन चीज चाहिए आपको। पहला चीज क्या लिखोगे तो ए बी बराबर ए सी, क्यों, गिवन है सर, लिखा हुआ है बुक में क्वेश्चन में, ए बी बराबर ए सी गिवन हो गया। फिर उसके बाद ए डी ए डी दोनों में आ रहा है तो कॉमन, ए डी ए डी दोनों में ही आ रहे हैं तो उसको हम लोग प्यार से बोलते हैं कॉमन। और एल्टीट्यूड दिया हुआ था मतलब हाइट था, और हाइट हमेशा 90 डिग्री होता है, मीन्स ए डी बी किसके बराबर, एंगल ए डी सी के बराबर, और ये 90 डिग्री, ठीक है। ये और ये दोनों 90 डिग्री के बराबर है। अब यहाँ पे प्रॉपर्टीज आपको देखना है कौन सा प्रॉपर्टी लग रहा है, ठीक है। तो आप ये मेंशन किए हो, ये मेंशन किए हो और यहाँ पे एंगल्स मेंशन किए हो, तो साइड एंगल साइड इस टाइप का प्रॉपर्टी नहीं लगेगा। आर एच एस का फुल फॉर्म होता है राइट हाइपोटेनस साइड, तो राइट मतलब 90 डिग्री, एच फॉर हाइपोटेनस तो हाइपोटेनस है, और कोई भी एक साइड होना चाहिए तो साइड है। तो फ्रॉम आर एच एस प्रॉपर्टी से ये दोनों ही ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो ट्रायंगल ए बी डी जो है वो किसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ए सी डी के। जैसे ही दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हुआ, अब सीपीसीटी क्योंकि करस्पॉन्डिंग पार्ट सारे इक्वल्स होंगे। तो पहला तो A D bisect B C है, तो यहाँ पे आपका बी डी बराबर सी डी हो जाएगा, बी डी बराबर सी डी हो जाएगा। और सिंस में सीपीसीटी, सिंस में सीपीसीटी। अंग्रेजी लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो A D bisect bisect B C, ठीक है। ये पहला जो था प्रूफ हो गया, A D bisect B C, bisect मतलब आधा आधा, तो बी डी बराबर सी डी, ये तो corresponding part of congruent triangle के कारण हो गया, मतलब सीपीसीटी के कारण। दूसरा जो है A D bisect angle A, मतलब ये एंगल बराबर ये एंगल, तो ये दोनों भी एंगल्स तो इक्वल होंगे। Angle B A D bad equal to C A D, ठीक है। और ये भी आपका सीपीसीटी, सीपीसीटी, इसमें भी आप इंग्लिश लिखना चाहते हो तो लिखोगे ए डी बाइसेक्ट, बस इतना ही करना है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। इजी था और छोटा सा में ही बन गया। क्वेश्चन नंबर वन लंबा था पर टू तो ईजी है, आराम से बन जाना है। हो गया। इस दोनों ट्रायंगल को सिंपली कॉन्ग्रुएंट करना था, किस प्रॉपर्टी से, तो आरएचएस प्रॉपर्टी से, बाकी सब सीपीसीटी लिख देना था, ठीक है, और कुछ नहीं। उसके बाद नेक्स्ट इस टाइप का क्वेश्चन आपको टेंथ में भी पढ़ना है। Two side A B B C and median. Median मतलब क्या होता है, मीडियन मैं बता दूं थोड़ा सा क्या होता है। अगर मान लो ये एक ट्रायंगल लोगे ए बी सी ही, ठीक है, और ये मान लो ए एम, ये अगर मीडियन हुआ, ए एम जो है वो क्या हो गया, मीडियन हो गया, तो ये जो एम जो पॉइंट होगा वो मिड पॉइंट हो जाएगा। एम जो पॉइंट होगा वो मिड पॉइंट हो जाएगा। और मिड पॉइंट मतलब क्या होता है, बीच में, मतलब यहां से यहां का दूरी और यहां से यहां का दूरी इक्वल होगा। ये अगर पांच सेंटीमीटर बी एम तो सी एम बराबर भी पांच सेंटीमीटर होगा मिड पॉइंट के कारण। जब बी मीडियन होगा तो ये मिड पॉइंट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिया हुआ क्या है, two side A B B C and median A M of one triangle A B C are respectively equal to side P Q Q R and median P N of triangle P Q R. P Q R जो ट्रायंगल है उसका किससे इक्वल है, तो पी क्यू ए बी के बराबर है, बी सी क्यू आर के बराबर है, और ए एम जो है वो पी एन के बराबर है। फिगर दिया हुआ है सेवन पॉइंट फोर जीरो में, उसमें देख लीजिए। So that A B M is congruent to P Q N, A B M, A B M ये ट्रायंगल और पी क्यू एन ये ट्रायंगल, इस दोनों को क्या करना है आपको, कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। और उसके बाद होल ट्रायंगल को भी कॉन्ग्रुएंट करना है, ए बी सी ये पूरा ट्रायंगल, उधर से पी क्यू आर ये भी पूरा ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर लो। बस दो बार कॉन्ग्रुएंट करना है और तो कुछ भी नहीं। सबसे पहले गिवन में क्या लिखोगे, तो यहां से लेके यहां तक गिवन लिख लीजिएगा। जो भी सो that proof that के पहले वाला होता है वो सबको गिवन में डाल देना। उसके बाद सो that के बाद वाला जो रहे वो आरटीपी में, मतलब रिक्वायर्ड टू प्रूफ में। आप स्कूल में टू प्रूफ लिखते हैं उसमें भी आप लिख सकते हो। उसके बाद हम लोग लिखेंगे, सीधे आएंगे प्रूफ पे, सीधे आ जाएंगे कहाँ, प्रूफ पे। किस ट्रायंगल को करना है, ए बी एम को और पी क्यू एन को। तो in triangle A B M, triangle के ऊपर एस लगा लोगे, इसमें लगाया था नहीं, और पी क्यू एन, ठीक है, ए बी एम और पी क्यू एन, इस दोनों ट्रायंगल को क्या करना है, कॉन्ग्रुएंट करना है। तो यहाँ से आप देखोगे A B is equal to P Q given में है, ए बी किसके बराबर है, पी क्यू के बराबर है, सिंस में गिवन। नेक्स्ट आपका बी सी जो, नहीं बी सी वाला पहले नहीं लिखो, ए एम वाला लिखो, A M is equal to P N, A M is equal to P N, और ये भी आपका गिवन, टू गिवन हो गया। नेक्स्ट आपका जो बी सी दिया हुआ था, बी से सी, वो किसके बराबर दिया हुआ था, क्यू से आर का, ये भी आपका गिवन ही है। बट जो ट्रायंगल लिए उसमें बी सी नहीं आ रहा है, जो ट्रायंगल लिए उसमें ये पूरा बी सी है, बट हम ट्रायंगल तो आधा ही लिए, छोटा सा ही लिए है, उसमें बी सी नहीं है। तब क्या करेंगे, मिड पॉइंट बताया, मिड पॉइंट मतलब क्या, आधा आधा, मतलब हाफ हाफ कर लीजिए। तो बी सी का भी हाफ कर लो, बी सी का भी हाफ कर लो और क्यू आर का भी हाफ कर लो, बी सी का भी आधा, क्यू आर का भी आधा। बी सी का आधा के जगह सिर्फ लिखोगे बी एम, बी सी के हाफ के जगह बी एम और क्यू आर के आधा के जगह क्यू एन। सर सी एम भी तो लिख सकते हैं, सी एम लिख सकते हो, एकदम लिख सकते हो, लेकिन नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि हम वो ट्रायंगल ले ही नहीं रहे हैं, जो ट्रायंगल लेंगे उसमें लिखेंगे, जो नहीं ले रहे हैं उसका साइड नहीं लिखेंगे हम लोग। तो यहाँ पे लिखेंगे B M is equal to Q N, B M is equal to Q N, ठीक है। अब आपका तीनों साइड है, तो from side side side, from side side side, दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट, कौन कौन, A B M congruent to triangle P Q N. A B M किसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, पी क्यू एन के कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, नेक्स्ट सीपीसीटी से एंगल बी जो है वो एंगल क्यू के बराबर हो जाएगा और क्यू इक्वल होगा Q to CPCT, Q equal होगा बी और क्यू सीपीसीटी के कारण। तो ये दोनों ही एंगल्स आपके इक्वल आ गए, एंगल बी और एंगल क्यू इक्वल हो गया। जैसे ही इक्वल हो गया, अब मुझे क्या प्रूव करना है, नेक्स्ट हमको क्या प्रूव करना है, एबीसी पूरा ट्रायंगल और पी क्यू आर पूरा ट्रायंगल, इसको कॉन्ग्रुएंट करना है। तो ये तो बहुत ही ईजी, सेकेंड वाला तो बहुत ईजी। इन ट्रायंगल के ऊपर S, A B C and P Q R, इसी को कॉन्ग्रुएंट करना है, ए बी सी और पी क्यू आर को। क्या ए बी बराबर पी क्यू है, ए बी बराबर पी क्यू और सिंस में क्यू तो गिवन के कारण, ए बी बराबर पी क्यू है और क्यू तो गिवन के कारण। नेक्स्ट आपका बी सी बराबर क्यू आर है, ये भी आपका गिवन है, बी सी क्यू आर के बराबर, यहाँ पे तो लिखे थे ना बी सी बराबर क्यू आर गिवन के कारण। और अब भी अभी प्रूव किए हैं कि एंगल बी जो है वो एंगल क्यू के बराबर है, प्रूव्ड अबव।
ठीक है, ये एंगल और ये एंगल अभी भी प्रूव कर लिए तो दोनों इक्वल हो गया। अब यहाँ पे देखोगे तो आप ये लिखे हो, ये पूरा साइड, ये पूरा साइड और बीच में ये एंगल, तो साइड बीच में एंगल फिर साइड, तो साइड एंगल साइड से फ्रॉम साइड एंगल साइड दोनों triangle congruent, ABC is congruent to PQ। ये भी इजीली हो गया, छोटा सा ही था, एक तरफ इधर कॉन्ग्रुएंट करना था, एक बार इधर, बस इसमें थोड़ा सा अच्छा क्या था, ये वाला पार्ट, ठीक है, ये तीन लाइन, बीसी बराबर क्यू आर गिवन है, बीसी जो है वो क्यू आर के बराबर है, मिड पॉइंट मतलब क्या होता है, आधा आधा, मिड पॉइंट मतलब आधा आधा, इस कारण हाफ हाफ किए, बीसी के आधा की जगह बी एम और क्यू आर के आधा की जगह क्यू एन। अगर ये तीन लाइन समझ में आ गया तो क्वेश्चन में कुछ भी हार्ड नहीं है और कहीं भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ठीक है। चलिए हो गया तीसरा भी खत्म, दो क्वेश्चन और, चार और पांच, इसमें भी फिगर नहीं है तो फिगर खुद से बनाना होगा। P and C F are two equal altitude, altitude मतलब again height of a triangle ABC. ABC एक ट्रायंगल ले लो, एबीसी क्या ले लो, एक ट्रायंगल, ठीक है। अब वहां से क्या दिया हुआ, बीई और सी एफ, तो बी से ई हाइट बना 90 डिग्री और सी से एफ भी हाइट, इधर एफ और इधर ई, बीई और सी एफ दो एल्टीट्यूड है, हाइट है। Using R H S congruency rule या congruence rule, R H S property आपको यूज करना है। Prove that the triangle ABC is isosceles. ABC कौन सा ट्रायंगल है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ऐसा प्रूव करना है। तो फिर से यहाँ गिवन में कहाँ से कहाँ तक लिख लोगे, तो यहाँ से यहीं तक, यूजिंग कॉन्ग्रुएंस वाला नहीं लिखोगे, आर एच एस वाला नहीं लिखोगे, ठीक है। फिर प्रूव that के बाद एबीसी क्या है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो यहाँ से आप लिख सकते हो triangle ABC is isosceles triangle RTP में। नेक्स्ट सीधे आएंगे हम लोग कहाँ, प्रूफ पे। तो प्रूफ में आपको कौन कौन से ट्रायंगल दिख रहे हैं, क्योंकि हमको आरएचएस प्रॉपर्टी यूज करना है। तब वहां क्या करेंगे हम, इधर से हम ये ट्रायंगल लेंगे बी सी ई, ठीक है, ये, और इधर से हम ये ट्रायंगल ले लेते हैं बी सी एफ। अब कॉन्ग्रुएंट करने के लिए कितना चीज होना चाहिए, तीन चीज। कुछ और दिया हुआ है क्या, हाँ दिया हुआ है ना, बीई और सी एफ जो है वो टू इक्वल एल्टीट्यूड है, मतलब बीई ये वाला साइड और ये साइड इक्वल हो जाएगा। फिर एल्टीट्यूड है मतलब यहाँ 90 डिग्री तो यहाँ भी 90 डिग्री, और बीसी बीसी दोनों में ही कॉमन हो जाएंगे, बीसी बीसी दोनों में ही क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। जैसे ही कॉमन होगा तो आप यहाँ से देखोगे तो 90 डिग्री हो गया, हाइपोटेनस हो गया और ये आपका एक साइड हो गया। तो आरएचएस प्रॉपर्टी से दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। 90 के अपोजिट वाला हाइपोटेनस होता है, ये याद रखना। तो ये आपका सामने वाला बीसी हाइपोटेनस हो जाएगा। तो कौन कौन से ट्रायंगल ले रहे हो ये देख लो। तो इन ट्रायंगल बीसीई, ट्रायंगल के ऊपर एस लगा लोगे, बीसीई and B C F, B C E और बी सी एफ। सबसे पहला चीज जो लिखेंगे वो लिखेंगे हम B C is equal to B C और सिंस में common, B C is equal to B C और सिंस में क्या लिख लोगे, कॉमन लिख लोगे क्योंकि दोनों में है। अब उसके बाद एंगल ई बराबर एंगल एफ और इक्वल टू में 90, सिंस नहीं लगाना, इक्वल टू में 90 डिग्री। नेक्स्ट बीई बराबर सी एफ, सी एफ दिया हुआ ना, क्या बीई बराबर C F from R H S property, आप इसका नाम ऐसे भी लिख सकते हो सी बी एफ, ठीक है। आर एच एस प्रॉपर्टी से कौन कौन ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, तो B C E is congruent to triangle C B F, ठीक है। ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गया। जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हुआ ये दोनों ट्रायंगल, तो आपको दिखेगा angle B is equal to angle C. Angle B किसके बराबर हो जाएगा, सी के बराबर हो जाएगा। तो एंगल बी किसके बराबर हो जाएगा, एंगल सी के बराबर होगा। और क्यों, ड्यू टू सीपीसीटी, ठीक है, क्यों, तो सीपीसीटी के कारण। अब एंगल बी बराबर एंगल सी हो जाए, मतलब बेस एंगल अगर किसी ट्रायंगल का इक्वल हो गया, बेस एंगल इक्वल हो गया, तो ऐसे ट्रायंगल को प्यार से हम लोग बोलते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं इन ट्रायंगल एबीसी और angle B is equal to angle C, angle B angle C के बराबर है, देयरफॉर एबीसी इज एन, बहुत गंदा राइटिंग लिखे क्या, आइसोसेलेस ट्रायंगल। इस कारण हमारा एबीसी जो है वो कौन सा ट्रायंगल हो जाएगा, आइसोसेलेस ट्रायंगल हो जाएगा, ठीक है। Next question number 5, ABC is an isosceles triangle with AB equal to AC, मतलब एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल दिया हुआ है, हो गया, और ए बी ए सी के बराबर है, मतलब ये साइड और ये साइड इक्वल है। Draw A P is perpendicular to B C, मतलब ए से पी आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेना है यहाँ से 90 डिग्री, ठीक है। यहाँ पी नाम, ए पी परपेंडिकुलर हो गया बी सी पे, ये ड्रॉ करने को बोल रहा है, कंस्ट्रक्शन हमको नहीं करना है। To show that angle B equal to angle C, angle B और एंगल सी को इक्वल दिखाना है। फिर से आप इस दोनों ट्रायंगल को क्या कर लोगे, कॉन्ग्रुएंट। गिवन आरटीपी जरूर लिखोगे, ठीक है। गिवन में कहाँ से कहाँ तक, तो यहाँ से यहाँ तक भी लिख सकते हो, ठीक है, या फिर यहीं छोड़ दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जरूर मेंशन कर लेना कि AP perpendicular to B C है, ठीक है। और आरटीपी में angle B equal to angle C. Proof में आओगे बहुत ईजिली हो जाएगा क्योंकि नंबर ऑफ ट्रायंगल सिर्फ दो ही दिख रहे हैं। तो इन ट्रायंगल ए बी पी, अच्छे राइटिंग में ऑलवेज लिखोगे, और ए सी पी, इस दोनों में अगर देखिएगा तो ए बी किसके बराबर होगा, तो ए सी के बराबर, और सिंस में क्यों, तो गिवन यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। दूसरा A P equal to A P, दोनों ट्रायंगल में आपको दिख रहे होंगे, ये आपको कॉमन दोनों में दिख रहा है, इस कारण कॉमन हो जाएगा। नेक्स्ट एंगल ए पी बी किसके बराबर हो जाएगा, तो ए पी सी के बराबर 90 डिग्री। परपेंडिकुलर मतलब भी कितना होता है, 90 डिग्री, तो 90 डिग्री। अब यहाँ से अगेन प्रॉपर्टी देखोगे तो हम ये साइड लिखे हैं, ये साइड लिखे हैं और ये 90 डिग्री लिखे हैं, तो फिर से आर एच एस ही प्रॉपर्टी होगा, क्योंकि राइट मतलब 90 है, एच फॉर हाइपोटेनस है और कोई भी साइड हो, तो आर एच एस प्रॉपर्टी से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। ए सी पी, ए बी पी किसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ए सी पी के। जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा तो एंगल बी जो होगा वो एंगल सी के बराबर हो जाएगा, और डी सिंस में सी पी सी टी, सिंस में सीपीसीटी के कारण बस हो गया, ठीक है। इतना ही करना था, तो ये भी आसान, सिर्फ क्वेश्चन नंबर वन ही थोड़ा सा लेंदी था क्योंकि चार पार्ट थे उसमें, तो वही थोड़ा बड़ा हुआ, बाकी सारे तो ईजिली ही बन गया, कोई दिक्कत है नहीं। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो पूरा कंप्लीट होता है। Thank you so much आप सभी को, और आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ उसको लाइक कर लेना, दोस्तों के बीच में शेयर कर लीजिएगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब तो कर लो, है कि नहीं है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और गर्व से बोलोगे एक चीज़, जय हिंद जय भारत, ठीक है, जय हिंद जय भारत।